नमस्कार दोस्तों, BYJU'S government exam prep channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम 3 नवंबर 2020 के समाचार विश्लेषण आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं, जिसमें द हिंदू अखबार से प्रमुख आलेखों की हम समीक्षा करेंगे और उसमें प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा से संबंधित जो प्रमुख प्रश्न है वो भी आपको प्रैक्टिस के लिए दिए जाएंगे। हम अपनी पहली न्यूज़ पर आते हैं और ये हमारे एडिटोरियल संपादकी का एक हिस्सा है, education the nation and the states. आप सभी इस चीज़ से परिचित हैं कि भारत सरकार के द्वारा नई शिक्षा नीति, न्यू एजुकेशन पॉलिसी, उसको रिलीज किया गया है और ये नई शिक्षा नीति में कुछ बड़े परिवर्तन किए गए हैं। जैसे अगर आप देखें तो टेन प्लस टू का जो हमारा सिस्टम था उसकी जगह जो सिस्टम है वो लाने की बात चल रही है five plus three plus three plus four. इसी के साथ साथ एजुकेशन का जो सिस्टम है वहाँ पर हायर एजुकेशन में एक रेगुलेटरी या नियामक संस्था की बात चल रही है, या अगर हम देखें एजुकेशन पर जो हमारा व्यय है उसको बढ़ाने की बात चल रही है। तो इस तरह के कुछ बड़े परिवर्तन राष्ट्रीय शिक्षा नीति में किए गए हैं, जिसको हम पहले की news analysis में डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पर ऑब्जेक्टिव हमारा ये है कि नई शिक्षा नीति के कारण भारत में जो शिक्षा का तंत्र है उसमें क्या परिवर्तन होगा, केंद्र सरकार और जो राज्य हैं उनके बीच में किस तरह से सामंजस्य स्थापित होगा। क्योंकि आप ध्यान रखें, भारत में जब हम शिक्षा की बात करते हैं तो संविधान के प्रारंभिक भाग में इसको एक तरह से राज्य का विषय बनाया गया था, लेकिन आगे चलकर संविधान संशोधन हुआ और यह समवर्ती सूची में चला गया। तो इसके बाद से केंद्र और राज्य दोनों ही एक तरह से शिक्षा पर अपने कार्य कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर टकराव की स्थिति होगी तो शिक्षा को विकसित कर पाना और सभी तक सुलभ करा पाना आसान नहीं है। अगर केंद्र सरकार को राज्यों से सहयोग मिलता है शिक्षा को विस्तारित करने में और राज्यों के जो हित हैं उनका भी ध्यान रखा जाता है, खासतौर पे क्षेत्रीय जो भाषाएं हैं उनका अगर ध्यान रखा जाता है, तो कहने के राज्यों का समर्थन स्वाभाविक है और ऐसी स्थिति में शिक्षा का व्यापक प्रसार हो सकता है। अगर शिक्षा को मातृभाषा में दिया जाता है तो यह आसानी से लोगों को समझ में आती है और साथ साथ इसका प्रसार भी तेजी से होता है। यहाँ पर English और हिंदी इनको एक तरह से एक वैकल्पिक भाषा के रूप में अवश्य रखा जाए, उसके साथ साथ जो क्षेत्रीय भाषाएं हैं उनको भी विकसित करने की एक परंपरा को आगे बढ़ाया जाए। तो अगर ये एक क्रम रहे कि तीन भाषाओं का क्रम लेकर चला जाए तो कहीं ना कहीं शिक्षा में हम बड़े सुधार कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये जो आर्टिकल है ये केंद्र और राज्य के बीच में जो संबंध है शिक्षा के क्षेत्र को लेकर उसको एक तरह से दर्शाते हैं और दोनों का अच्छा सामंजस्य ही कहीं ना कहीं जो नई शिक्षा नीति है उसको सुचारू रूप से भारत में शिक्षा के जो प्रसार प्रचार है और साथ साथ शिक्षा की जो वृद्धि है और अंतिम व्यक्ति तक शिक्षा को पहुंचाने का सरकार का जो प्रण है वो पूरा हो पाएगा। तो अगर हम भारत में देखें जो 1986 की नीति थी, उस नीति में भी केंद्रीय कार्यक्रम द्वारा राज्यों की जो विविधता है उसको नियमित करने की बात को कहता था। यानी कहना यह था कि केंद्र सरकार के द्वारा नीतियां बनाई जाएंगी शिक्षा के क्षेत्र में, जो राज्य में अलग-अलग सिस्टम चल रहे हैं एजुकेशन के, उसको एक तरह से किस तरह से राष्ट्रीय धारा में लाना, क्योंकि सभी राज्य में अलग-अलग सिस्टम चल रहे हैं, सबके राज्य के अपने-अपने बोर्ड हैं, तो किस तरह से केंद्रीय स्तर पर उसको नियमित किया जाए, ये बात 1986 की जो हमारी शिक्षा नीति थी उसमें भी कहा गया था। ये अलग बात है कि सुचारू रूप से पूरा नहीं हो पाया।
शिक्षा अगर हम देखें तो ये एक सामाजिक दायित्व का पार्ट है और किसी भी जगह पर जो क्षेत्रीय वातावरण होता है, यानी जो लोकल कंडीशंस हैं, उनके साथ ज़्यादा संबंधित है। यानी स्थानीय, जैसे हम भाषा की बात करें या सांस्कृतिक वहां पर जो विचार बढ़े हुए हैं उनके आधार पर शिक्षा का एक तरह से प्रचार होना आवश्यक है। तो स्थानीय जो फैक्टर है, स्थानीय कारक है, वो बहुत महत्वपूर्ण है, यह हमें ध्यान रखना पड़ेगा। अगर हम देखें तो अभी भी कुछ ऐसी स्थिति है कि ब्रिटिश काल के समय से इंटरमीडिएट कॉलेज यानी इंटर कॉलेज की जो परंपरा है वो कई राज्यों में अभी भी चल रही है। तो ब्रिटिश काल की जो शिक्षा का सिस्टम है वो अभी भी बड़े पैमाने पर लागू है। शिक्षा के क्षेत्र में एक बड़े सुधार के रूप में माना जाता है central advisory board of education, यानी केंद्रीय शिक्षा सलाहकारी बोर्ड की अगर हम बात करें, यह 1920 में यानी आज से 100 साल पहले गठित किया गया था। उद्देश्य ये था कि जो क्षेत्रीय आकांक्षाएं हैं शिक्षा को लेकर उनको पूरा करने का प्रयास किया जाए। यानी केंद्र शिक्षा को लेकर अपनी बातों को जरूर आगे रखेगा, लेकिन जो क्षेत्रीय स्तर पर प्रांतों की जो समस्याएं हैं या प्रांतों के विचार हैं उनको भी आगे लिया जाए। तो इसके लिए एक तरह से इस संस्था central advisory board of education यानी सीएबी का गठन किया गया। लेकिन अगर हम देखें तो बहुत सफल रूप में यह कार्य नहीं कर पाया, क्योंकि कहीं ना कहीं केंद्र और राज्य के बीच में सामंजस्य उतना अच्छा नहीं रहा। केंद्र के स्तर पर अलग संस्थाएं बड़े पैमाने पर विकसित हुई और राज्य में भी कुछ स्तर पर शिक्षा में बड़ा काम हुआ। जैसा हम डिस्कस कर चुके हैं कि संविधान में प्रारंभ में यह राज्य का विषय था और छिहत्तर में इसको संशोधन करके समवर्ती सूची में डाला गया। अगर हम केंद्र सरकार की बात करें तो उच्च संस्थानों यानी हायर एजुकेशन, उच्च शिक्षा में उन्होंने बड़ा काम किया। अगर हम इंजीनियरिंग की बात करें, अभियांत्रिकी में, तो आईआईटीज आप कह सकते हैं वैश्विक स्तर का स्टैंडर्ड मानक देते हैं। इसी के साथ साथ अगर हम प्रबंधन की बात करें तो आईआईएम, और अगर हम चिकित्सा की बात करें मेडिकल के फील्ड में तो एम्स जितने भी संचालित होते हैं। तो कहीं ना कहीं जो उच्च शिक्षा के संस्थान आए वो कहीं ना कहीं बड़े पैमाने पर उन्होंने सफलतापूर्वक कार्य किया। इसके अलावा स्कूली शिक्षा में भी केंद्र का बड़ा योगदान रहा। अगर खास तौर पे आप देखें तो केवीएस की अगर हम बात करें, और केवीएस आज के समय में आप देखें तो सफलतम स्कूलों की श्रृंखला के रूप में माना जाता है और काफी शिक्षा का स्तर यहाँ पर उच्च है। तो ये केंद्र सरकार की तरफ से कंट्रीब्यूशन एक तरह से आप मान सकते हैं। और 91 के पार्ट पर जब देश में आर्थिक सुधार लागू हुए तो माना गया कि जो शिक्षा का तंत्र है उसमें कुछ बड़े परिवर्तन होंगे, लेकिन आर्थिक सुधारों का लाभ है शिक्षा के तंत्र पर बड़े पैमाने पर पड़ पाएगा ऐसा नहीं हुआ। ये अलग बात है कि निजी क्षेत्र का जो प्रभाव है वो शिक्षा तंत्र में बढ़ता गया और जो सरकारी स्कूल हैं उनकी स्थिति कहीं ना कहीं दयनीय होती गई। तो ये परंपरा 91 के बाद और तेजी से बढ़ी। अगर हम भारत में पूरा शिक्षा का स्तर देख लें तो आप तीन स्तर में बांट सकते हैं, केंद्रीय, राज्य स्तर पर और निजी संस्थान। केंद्रीय जैसे हमने आईआईटी, आईआईएम की बात करी या एम्स की बात करी, एनआईटीज की बात करी। अब राज्य की अगर हम बात करें तो राज्य के स्तर पर जो विश्वविद्यालय काम कर रहे हैं या इंजीनियरिंग मेडिकल के संस्थान काम कर रहे हैं, और प्राइवेट भी अगर हम देखें तो ये भी अलग-अलग प्रकार के शिक्षण संस्थानों में इन्होंने महत्वपूर्ण रूप में एक तरह से कार्य किया है। तो प्राइवेट राज्य का और केंद्र, ये तीन स्तर पर शिक्षा हमारे यहाँ भारत में चल रही है। महत्वपूर्ण बात यह है कि तीनों का एकीकरण हमें करने की आवश्यकता है, या तीनों को एक तरह से सामंजस्य में लाने की जरूरत है, जहां पर केंद्र और राज्य के द्वारा सबसे बड़ा रोल अदा किया जाएगा। निजी क्षेत्र एक तरह से आप कह सकते हैं कि शिक्षा को उत्कृष्ट जरूर कर सकते हैं, लेकिन अगर कहा जाए कि सस्ता करने की बात, तो केंद्र और राज्य को यहाँ पर एक तरह से आना पड़ेगा, क्योंकि निजी क्षेत्र प्रॉफिट या लाभ के लिए एक तरह से कार्य करते हैं। तो सामाजिक जो उत्तरदायित्व है वो शिक्षण संस्थान के रूप में स्थापित कर सकते हैं, लेकिन वहां पर उनको लाभ भी हो और शिक्षा अच्छी भी जाए, इसके लिए केंद्र और राज्य को छूट देनी पड़ेगी। तो कहीं ना कहीं निजी संस्थानों को भी सर्वसुलभ करने का तरीका केंद्र और राज्य सरकारों के पास ही है। भारत में जो राइट टू एजुकेशन शिक्षा का अधिकार लाया गया, उसके द्वारा कोशिश ये की गई कि जो निजी क्षेत्र है उनको भी सामाजिक न्याय के दायरे में लाया जाए अगर हम शिक्षा की बात करें। और इसका आधार क्या रखा गया? आधार ये रखा गया कि जो गरीब विद्यार्थी थे उनके लिए स्कूलों में एक तरह से जो ईडब्ल्यूएस यानी इकोनॉमिकली जो वीकर सेक्शन है, आर्थिक रूप से जो कमजोर वर्ग है, उनके लिए एक तरह से सीट देने की व्यवस्था की गई। तो ये एक निजी क्षेत्र को काम दिया गया कि आप भी सामाजिक उत्तरदायित्व को शिक्षा के क्षेत्र में निभाइए, जिस शिक्षा का अधिकार जो कानून आया उसके माध्यम से, जो केंद्र और राज्य के द्वारा अभी तक केवल किया जा रहा था कि उनका ही सामाजिक उत्तरदायित्व शिक्षा के लिए, जबकि निजी क्षेत्र इससे बच रहा था। तो ये निजी क्षेत्र को जिम्मेदारी भी दी गई, उनको एक कोटा दिया गया कि आपको आर्थिक रूप से जो कमजोर है उनको एक निश्चित जो कोटा है अपने यहाँ जो शिक्षण देने के लिए वो उन विद्यार्थियों को देना पड़ेगा। तो ये एक बड़ा परिवर्तन आप कह सकते हैं शिक्षा के क्षेत्र में लाया गया। लेकिन शिक्षा के अधिकार को लेकर अगर हम बात करें तो प्राथमिक स्कूली शिक्षा है वहां पर तो जरूर सुधार हुआ, लेकिन हायर एजुकेशन में भी ऐसा कोई काम नहीं हुआ है। तो उच्च शिक्षा में भी कहीं ना कहीं निजी क्षेत्र को एक सामाजिक उत्तरदायित्व के साथ लाने की आवश्यकता रहेगी, जैसा स्कूली शिक्षा में किया गया शिक्षा के अधिकार के द्वारा। तो यह भविष्य में होने की एक संभावना है। एक दूसरा जो पक्ष है कि जो भी हमारे यहाँ एजुकेशन का सिस्टम है उसमें मानक या स्टैंडर्ड और स्कूल या कॉलेज को जो मान्यता देने की परंपरा है उसकी प्रक्रिया को एकीकृत किया जाए, क्योंकि अगर पूरे भारत में मानक और जो एक तरह से मान्यता देने के लिए शर्तें हैं वो एक सी होंगी तो कहीं ना कहीं एजुकेशन सिस्टम को हम एक सा बना सकते हैं पूरे भारत में। ये अलग बात है, भाषा एक अलग मुद्दा हो जाता है, लेकिन शिक्षा की जब हम बात करें कि आधारभूत जो ढांचा है वो एक समान किया जा सकता है, और वो तभी हो सकता है जब मानक और जो मान्यता देने की स्कूल या कॉलेजों को जो भी नियम कानून है उनको एकीकृत किया जाए भारत के स्तर पर। तो इसमें केंद्र और राज्य को मिलकर एक तरह से कार्य करने की आवश्यकता है। एक दूसरा बहुत बड़ी समस्या है अंक प्रदान करने की जो सिस्टम है। कहीं पर अंक दिए जा रहे हैं, परसेंटेज में नंबर जा रहे हैं, कहीं पर ग्रेडिंग की जा रही है। तो ये अलग-अलग जो परंपरा है इससे विद्यार्थियों का नुकसान होता है, क्योंकि जो अंक प्राप्त कर रहे हैं, ग्रेडिंग प्राप्त कर रहे हैं, वो अलग-अलग तरीके से अलग-अलग जगह संस्थानों में एक तरह से उनको प्रतिस्पर्धा करनी पड़ती है। तो अलग-अलग अंक प्रणाली वाले जो विद्यार्थी हैं वो एक साथ फाइट करते हैं, और ये एक तरह से सही नहीं है, क्योंकि जो परसेंटेज में नंबर ला रहा है और जो ग्रेडिंग में ला रहा है उसमें एक तरह से आप कह सकते हैं बड़ा अंतर दिखता है। तो इस तरह के सुधार भी हमें करने की जरूरत है, जिससे कि अंक प्रदान करने का जो तंत्र है वो भारत में सार्वभौमिक हो जाए, यूनिवर्सल हो जाए, यानी हर जगह एक ही तंत्र लगाया जाए, या तो ग्रेड का सिस्टम कर दिया जाए या परसेंटेज में नंबर देने की व्यवस्था को बनाया जाए। इसी के साथ साथ भारत में अगर हम देखें तो आर्थिक रूप से विषमताएं अभी भी बहुत हैं। जातिगत अगर हम व्यवस्था देखें तो ये भी काफी विषम है। अभी भी जातिगत व्यवस्था हमारे निचले स्तर पर बहुत ज्यादा जड़ जमा कर बैठी हुई है। तो ऐसी स्थिति में शिक्षा का जो सामाजिक न्याय में एक योगदान है वो काफी महत्वपूर्ण है। तो अगर हम शिक्षा को सभी तक पहुंचा पाएं, अलग अलग जो जातियां जो सबसे कमजोर वर्ग में आ रही हैं, जनजातियों की बात करें, वहां तक अगर पहुंच पाएं तो हम उनको सामाजिक न्याय दे सकते हैं, क्योंकि शिक्षा कहीं ना कहीं लोगों को आत्मबल और एक तरह से अपने ऊपर निर्भर होने की जो क्षमता है वो प्रदान करती है। तो शिक्षा का एक दूसरा आप रोल कह सकते हैं, केंद्र और राज्य के द्वारा अगर मिलकर किया जाए तो ये कहीं ना कहीं सामाजिक न्याय की एक जो परंपरा सरकारें निभाना चाहती हैं उसको आसानी से पूरा करने में सफल हो पाएंगी। एक एग्जाम्पल अगर हम यहाँ पर देखें तो अभी हाल फिलहाल में तमिलनाडु सरकार के द्वारा एक व्यवस्था करने की बात की गई कि जो नीट में सीटें हैं उसमें सरकारी स्कूल के बच्चों को कुछ कोटा या एक हिस्सा दे दिया जाए, यानी कुछ सीटें सरकारी स्कूल के विद्यार्थियों को नीट में तमिलनाडु में दी जाए। इसका कारण क्या है कि सरकारी स्कूल में जो शिक्षा का तंत्र है वहां पर एक तरह से कहीं ना कहीं वो मजबूती नहीं आ पा रही है, निजी क्षेत्र में लोग ज्यादा पहुंच रहे हैं। तो अगर हम सरकारी स्कूलों की शिक्षा को थोड़ा सा गुणवत्तापरक बनाते हैं, क्वालिटी इंप्रूव करते हैं और साथ साथ अगर इस तरह का एक कोटा बनाते हैं तो ज्यादा से ज्यादा लोग सरकारी जो तंत्र है शिक्षा का उसमें प्रवेश करने का प्रयास करेंगे। तो ये एक तरह का जो कोटा सिस्टम लाया गया, तो ये बताया जा रहा है कि जो सरकार का शिक्षा का तंत्र है उसमें लोगों का विश्वास जो कमजोर हो रहा है उसको बढ़ाने की जरूरत है। शिक्षा की क्वालिटी बढ़ाएं और साथ साथ इस तरह का कोटा सिस्टम भी कहीं ना कहीं सरकारी जो शिक्षा तंत्र है उसको मजबूती प्रदान करेगा। इस तरह के कोटे की जब व्यवस्था की जाती है तो कहीं ना कहीं सरकारी स्कूलों में जो लोग पढ़ रहे हैं उनके आगे बढ़ने की संभावनाओं को एक तरह से मजबूत किया जाए, क्योंकि सरकारी स्कूल के जो बच्चे हैं अगर वो ज़्यादा आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं या जॉब ओरिएंटेशन में नहीं जा पा रहे हैं, यानी रोजगार नहीं प्राप्त कर पा रहे हैं, तो ये सरकारी स्कूल की शिक्षा की क्वालिटी को कहीं ना कहीं कमजोर दिखाता है। और जितने भी अभिभावक हैं वो सरकारी स्कूलों में बच्चों को डालना पसंद नहीं करते हैं, वो प्राइवेट या निजी क्षेत्र में जाना चाहते हैं, उनको लगता है वहां पर शिक्षा का स्तर काफी ज्यादा अच्छी क्वालिटी का है। तो ये सिस्टम जो एक तरह से है उसको दूर करने की जरूरत है। भारत में अगर हम देखें तो जो नई शिक्षा नीति है वो उच्च शिक्षा के लिए तो एकल तंत्र बनाने की बात कर रहा है, यानी हायर एजुकेशन को रेगुलेट करने के लिए एक संस्था भारत सरकार बनाना चाहती है नई शिक्षा नीति में। इसी तरह के अगर हम सिस्टम की बात करें तो इसको स्कूल एजुकेशन के पार्ट पर एक तरह से नहीं लाया गया है, तो उसे हमें एक तरह से करने की जरूरत है। 91 के बाद से जो आर्थिक नीति भारत में उदारीकरण की लागू की गई उसने शिक्षा में जो निजीकरण है उसको एक तरह से बढ़ावा दिया। तो हमें एक तरह से जो निजीकरण है उसे रोकने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है, क्योंकि नई शिक्षा नीति में आप देखें तो शिक्षा के जो प्राइवेट सेक्टर है उसको भी आगे बढ़ने के लिए कहा गया है। तो हम तीनों तंत्र है उसको मजबूत करना चाहते हैं, लेकिन हमारी कोशिश ये है कि केंद्र और राज्य इनका तंत्र ज्यादा मजबूत हो।
जिससे भारत में जो वंचित वर्ग है, जो आसानी से शिक्षा प्राप्त नहीं कर पा रहा है अच्छी गुणवत्ता की, उसको शिक्षा दिया जा सके। और ये नई शिक्षा नीति का एक प्रमुख उद्देश्य होना चाहिए, क्योंकि जब तक हम अंतिम व्यक्ति तक शिक्षा नहीं पहुंचा पाएंगे, किसी भी शिक्षा नीति का उद्देश्य पूरा नहीं होगा। भारत में यह संख्या काफी बड़ी है, इसीलिए कहीं ना कहीं केंद्र और राज्य का जो रोल है वो भारत में शिक्षा में काफी महत्वपूर्ण है। निजी क्षेत्र को सामाजिक उत्तरदायित्व के रूप में शिक्षा प्रदान करने के लिए मजबूर करना या उनको एक तरह से प्रेरित करना, ये जरूर एक आवश्यक कदम हो सकता है। और साथ-साथ शिक्षा को जब हम सर्वसुलभ करेंगे सरकारी मदद से, तो ये सस्ती भी होगी, क्योंकि अगर सरकारी शिक्षा सस्ती होगी और अच्छी क्वालिटी की होगी तो निजी क्षेत्र भी अच्छी शिक्षा देंगे, लेकिन जो उसमें मूल्य ले रहे हैं, जो प्राइस है उनका, वो घटेगा। तो जो लागत आ रही है शिक्षा में निजी क्षेत्र में, उसमें कमी आ सकती है। यह तभी होगा जब केंद्र सरकार में या राज्य सरकारों के जो संस्थान है वहां पर शिक्षा का स्तर काफी ऊंचा रहे। तो ये प्राइवेट सेक्टर को कंपटीशन अगर दे पाएगा केंद्र का और राज्य के संस्थान, तो इससे भारत में शिक्षा की गुणवत्ता तो बढ़ेगी, साथ साथ शिक्षा में जो खर्च है वो न्यूनतम स्तर पर आ पाएगा। तो निजी क्षेत्र का योगदान बढ़े, इसमें किसी भी तरह की रोक टोक लगाना सरकार नहीं चाहती, लेकिन क्वालिटी के साथ साथ जो लागत है, कॉस्टिंग है, वो एक तरह से बहुत ज्यादा ना बढ़े, ये सरकार को देखने की जरूरत है। और इसके लिए एक ही तरीका है, केंद्र और राज्य के द्वारा मिलकर सरकारी शिक्षा जो तंत्र है उनको मजबूत करना, क्योंकि जो हमारे केंद्र और राज्य के अलग अलग शिक्षा तंत्र हैं उनमें मजबूती तभी आएगी जब आपस में एकीकरण होगा। जैसे सीबीएसई केंद्र का अपना स्कूल का सिस्टम चल रहा है, जबकि अगर हम राज्यों में देखें तो अलग-अलग बोर्ड चल रहे हैं, तो उनके बीच में सामंजस्य लाया जाए, जैसे सिलेबस को लेकर या मार्किंग सिस्टम को लेकर अगर एकरूपता ला दी जाए तो भारत के स्तर पर सभी विद्यार्थी लगभग समान स्तर पर पहुंच जाएंगे। तो ऐसा नहीं है कि सभी सीबीएसई में शामिल हो जाएं या राज्यों के बोर्ड का इसमें विलय कर दिया जाए, ये आवश्यक नहीं है। आवश्यक ये है कि राज्यों के बोर्ड और सीबीएसई का जो सिस्टम है उसको लगभग एक तरह से सार्वभौमिक यूनिवर्सल कर दिया जाए भारत में, जो लगभग समान सिलेबस और समान मार्किंग सिस्टम पर रहे, जिससे कि सीबीएसई और राज्य बोर्ड के जो बच्चे हैं उनको सबको बराबर एक तरह से आगे लाभ मिल पाए। वो चाहे उच्च शिक्षण संस्थानों में प्रवेश की बात हो, एंट्रेंस एग्जाम को क्लियर करने की, या आगे जॉब ओरिएंटेशन, रोजगार परक शिक्षा होने की बात कहें वहां पर, तो दोनों में ही केंद्र और राज्य को कहीं ना कहीं सहयोग करने की आवश्यकता है। और निजी क्षेत्र को सामाजिक उत्तरदायित्व के साथ जोड़ना, ये प्रमुख रूप से आप कह सकते हैं एक जो पॉइंट है वो उभर कर आता है इस आर्टिकल से। इसी आधार पर एक मेंस का क्वेश्चन आप लिखिएगा, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 भारत में शिक्षा की तीन प्रणालियों को एकीकृत करने की समस्या को हल नहीं करती है, चर्चा करें। तो यहां आपको बताना है कि हल करने के लिए क्या-क्या किया जाना है या तीनों तंत्र वहां पर क्या-क्या सुधार करने की जरूरत है। तो इसके बारे में हमारी नई शिक्षा नीति में बहुत डिटेल में नहीं कहा गया है, लेकिन आवश्यकता भविष्य के लिए यही है, क्योंकि पहले की नीति में भी इस चीज का ध्यान नहीं रखा गया और नतीजा ये हुआ कि निजी क्षेत्र की शिक्षा महंगी होती गई और वंचित वर्ग शिक्षा के क्षेत्र से, उच्च शिक्षा क्षेत्र से पीछे रह गया। तो ये कमी हमें नई शिक्षा नीति में नहीं लानी है, उसको दूर करना है। तो उसके लिए एक तरह से जो हमने उपाय डिस्कस किए या पूरा जो तंत्र हमने केंद्र, राज्य और निजी क्षेत्र की बात करी, उनके रूप में आप बता सकते हैं। तो इस रूप में आप क्वेश्चन को लिखने का प्रयास कीजिएगा। The nutrition fallout of school closures. आप सभी जानते हैं कि लॉकडाउन के समय से, यानी जब से मार्च के अंतिम हफ्ते में भारत में लॉकडाउन शुरू हुआ, बड़े पैमाने पर स्कूल बंद रहे और ऐसी स्थिति में भारत में जो मिड डे मील स्कीम चल रही थी, यानी मध्याह्न जो भोजन की एक व्यवस्था स्कूलों में दी जा रही थी, तो मिड डे मील स्कीम की व्यवस्था बंद हुई और इस कारण से स्कूलों में शिक्षा और पोषण जो साथ साथ दिया जा रहा था वो रुका। इसी व्यवस्था को एक तरह से यहाँ पर डिस्कस किया गया है कि इसका नुकसान किस तरीके से हो रहा है। अगर हम केवल भारत में देखें तो 169 मिलियन, यानी लगभग अगर आप देखें तो 16.9 करोड़, लगभग 17 करोड़ बच्चे हैं वो महामारी के कारण स्कूल से अलग हो गए और इस कारण से जो मध्याह्न यानी मिड डे मील स्कीम थी उसमें से एक तरह से वो अलग हो गए। तो शिक्षा से तो मान लीजिए उनका एक तरह से कटाव हुआ ही, पोषण जो उनको मिल रहा था मध्याह्न भोजन के माध्यम से उससे भी वो कटे। अगर हम एफओए की एक रिपोर्ट देखें, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की, इसको नाम क्या दिया गया है, the state of food security and nutrition in the world 2020। इस रिपोर्ट में यह कहा गया है कि विश्व में 369 मिलियन जो बच्चे हैं वो इससे प्रभावित हुए, यानी लगभग 36.9 करोड़ बच्चे इससे प्रभावित हुए। आप देखें लगभग आधे बच्चे एक तरह से क्या है भारत में इससे प्रभावित हुए। तो शिक्षा से तो अलग हुए, पोषण की स्थिति भी उनकी काफी कमजोर हो गई। जहां तक हम लॉकडाउन के पार्ट देखें तो लॉकडाउन के समय भी भारत सरकार ने राज्यों को एक तरह से आदेश दिए थे कि भोजन की उपलब्धता स्कूलों में सुनिश्चित की जाए, लेकिन राज्य ये काम नहीं कर पाए। कारण यह कि कोविड नाइन्टीन का प्रसार इतनी तेजी से हुआ कि एक तरह से सोशल डिस्टेंसिंग को बनाए रखने के लिए इस तरह के कार्यक्रम नहीं किए गए, जबकि केंद्र सरकार की तरफ से राज्यों को इस तरह के आदेश दिए गए थे कि वो लॉकडाउन में भी भोजन की जो उपलब्धता है उसको सुनिश्चित करें, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया और इसी कारण से कहीं ना कहीं पोषण की स्थिति बच्चों में बहुत निम्नतम स्तर पर पहुंच गई। जो भी भारत में मध्याह्न यानी मिड डे मील की स्कीम होती है उसमें जो भी एक तरह से भोजन दिया जाता है उसके लिए जो आवश्यक पार्ट है उसे एक तरह से किसी भी जगह पर किसी स्कूल में लाया जाता है तो बाहरी एक तरह से कॉन्ट्रैक्टर के माध्यम से लिया जाता है। तो यहाँ पर कहा यह गया है कि स्थानीय स्तर पर जो भी साधन है उसका उपयोग करके जो भोजन है वो स्कूलों में अगर उपलब्ध कराया जाए तो ये लॉकडाउन के समय भी किया जा सकता था और वर्तमान में भी चाहे तो किया जा सकता है, क्योंकि अगर हम स्थानीय स्तर पर ही जैसे गेहूं चावल की आवश्यकता है, सब्जियों की आवश्यकता है, ये जो भी आवश्यक सामान मिड डे मील में दिया जा रहा है बच्चों को, अगर उसको स्थानीय स्तर पर भी उपलब्ध करा दिया जाए तो इस तरह की जो व्यवस्था है भोजन उपलब्ध कराने की स्कूलों में बच्चों को, उसको कंटिन्यू किया जा सकता है। तो जो भी आवश्यक रहता है मिड डे मील के लिए, चाहे खाद्य सामग्री की बात करें या सब्जियों की बात करें, उसको स्थानीय स्तर पर ही एक तरह से लेना चाहिए। और यहाँ कोशिश ये करनी चाहिए कि भोजन की उपलब्धता स्कूल में सुनिश्चित हो, किसानों के साथ समझौते किए जाने चाहिए स्कूलों को, यानी राज्य सरकारों को कोशिश करनी चाहिए कि जो स्कूल हैं वो स्थानीय किसानों से समझौते करें, जिससे कि राशन और साथ साथ सब्जियां जो भी आवश्यक है वो सामान स्कूलों को भोजन दोपहर में उपलब्ध कराने के लिए प्राप्त हो सके।
इससे दोहरा लाभ है। शिक्षा की जो व्यवस्था है वो तो नहीं हो पा रही है, लेकिन पोषण के स्तर को एक तरह से हम बच्चों में बनाए रख सकते हैं और ये एक बड़ा आकर्षण था बच्चों का स्कूल में आने का। तो अगर पोषण के स्तर को अभी हम बनाए रखते हैं तो लॉकडाउन अगर आगे खत्म होता है तो जो बच्चे शिक्षा तंत्र से अलग हुए हैं वो दोबारा इसमें वापस आएंगे। अन्यथा जो स्कूल सिस्टम से अलग हो रहे हैं और देखा जा रहा है कि वो बाल मजदूरी में धीरे धीरे लग रहे हैं परिवार को आमदनी देने के लिए, तो दोबारा ये शिक्षा के तंत्र में वापस आएंगे, इसमें एक तरह से सवालिया निशान लगता है। तो पोषण अगर लगातार उनको दिया जाए, जो मिड डे मील स्कीम चल रही है, तो उनके दोबारा शिक्षा जब शुरू होगी तो उसमें वापस आने की संभावनाएं अधिक हैं। इसी के साथ साथ कोशिश ये रहनी चाहिए कि जब भी हम किसानों से यानी स्थानीय स्तर पर सामान को प्राप्त करते हैं मिड डे मील के लिए, तो ये किसानों को भी एक तरह से आय या आमदनी का स्रोत उपलब्ध कराता है। तो यहां हमें देखने की जरूरत है। ग्रामीण अर्थव्यवस्था को भी एक तरह से आगे बढ़ाने में इसका एक योगदान हो सकता है। तो इसका ये पक्ष भी है जिसको ध्यान में रखकर हम स्थानीय स्तर पर जो स्कूलों में मध्याह्न भोजन की परंपरा है उसको आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। तो शिक्षा का आने वाले समय में जो बच्चे वापस आना चाहते हैं उनके लिए आकर्षण तो रहेगा ही, पोषण के स्तर को हम गिरने नहीं देंगे। इससे भारत में भुखमरी सूचकांक में हमारी जो स्थिति नीचे गई है उसमें हमें एक तरह से अपने आप को सुधारने में मदद मिलेगी। अगर हम 2020 की जो हमारा भुखमरी सूचकांक आया है उसमें अगर हम देखें तो हमारी रैंक कितनी है, 94, और हमारी स्थिति अगर हम देखें तो पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल से भी खराब है। तो हमें कहीं ना कहीं भुखमरी जो सूचकांक है उसमें सुधार करने की आवश्यकता है। तो कोविड नाइन्टीन के समय स्थिति और ज्यादा दयनीय हो गई, तो इससे बचा जा सकता है अगर इस तरह के उपाय भविष्य में अपनाए जाएं। एक अंतिम उपाय किया जा सकता है कि स्कूल बंद है और मध्याह्न भोजन उपलब्ध नहीं करा जा रहा, ये सामान्य जानकारी है, लेकिन अगर शिक्षा वहां नहीं दी जा रही है लेकिन भोजन उपलब्ध है, अगर ये जागरूकता, ये जानकारी अगर लोगों तक एक तरह से पहुंचाई जाए तो कम से कम पोषण के लिए ही स्कूल में बच्चे पहुंचेंगे। तो ये एक अवेयरनेस या जागरूकता फैलाने की जरूरत भी है कि स्कूल का जो शिक्षा का कार्यक्रम है वो जल्द शुरू होगा, लेकिन पोषण की व्यवस्था यहाँ पर दी जा रही है। तो ये कर कर हम आने वाले समय के लिए शिक्षा में जो बच्चे वापस आना चाहते हैं उनको एक तरह से विवश कर पाएंगे। तो पोषण की मजबूती आने वाले समय में शिक्षा में दोबारा इनकी वापसी की एक गारंटी देती है। तो हमें एक तरह से देखना होगा कि कोविड नाइन्टीन के कारण भारत में पोषण स्तर में बड़े पैमाने पर कमी ना आए, जिसे मिड डे मील स्कीम के माध्यम से भारत के ग्रामीण क्षेत्र में खास तौर पर नियंत्रित करने का एक सफल प्रयास हुआ था। तो इस कड़ी में हमें कहीं ना कहीं अन्य प्रयास करने की जरूरत है। एक लास्ट अगर हम देखें तो हमें पोषण में नवोन्मेष या इनोवेशन की जरूरत है। देखिए, जब हम पोषण में इनोवेशन की बात करते हैं, आप सभी ध्यान रखें कि पोषण की जब हम बात कर रहे हैं तो इसमें विटामिन हो, चाहे प्रोटीन की बात है या अलग-अलग प्रकार के जो खनिज हैं, इन सब की आवश्यकताओं को पूरा किया जाना चाहिए। तो हम किस तरह से अलग-अलग प्रकार के जो अनाज हैं या सब्जियां उपलब्ध कराएं मध्याह्न भोजन स्कीम में, जिससे कि जो भी एक आवश्यक रूप में एक स्वस्थ मील मानी जाती है, स्वस्थ भोजन माना जाता है बच्चों के लिए, वो उनको उपलब्ध कराया जा सके। तो इसमें भी एक तरह से इनोवेशन, नवोन्वेष करने की जरूरत है, जिससे कि पोषण की उचित मात्रा बच्चों को दी जा सके। तो इस कार्यक्रम के माध्यम से कहीं ना कहीं स्कूली शिक्षा को तो हमने मजबूत किया ही था, पोषण स्तर को भी बच्चों में मजबूत किया था और इसने बाल मजदूरी को ग्रामीण क्षेत्र में बड़े पैमाने पर रोका था। तो सरकार को इस पर ध्यान देने की जरूरत है, जिससे कि हम बच्चों को स्कूली तंत्र में मजबूती से दोबारा वापस ला पाएं और उनके पोषण को भी भविष्य के लिए मजबूत करके बाल मजदूरी की जो परंपरा फिर से एक पनप रही है इन बच्चों में, उसको हम भविष्य के लिए रोक सकें। नेक्स्ट हम अपने आर्टिकल पर आते हैं, रीइंफोर्सिंग आरबीआई अकाउंटेबिलिटी। यहां पर आप देखें कि आरबीआई को भारत सरकार की तरफ से एक कार्य अगर हम प्रमुख रूप से देखें जो दिया गया है कि उन्हें मुद्रास्फीति या जो हमारी इन्फ्लेशन है उसको एक तरह से नियंत्रित करने का एक प्रमुख लक्ष्य दिया गया है। अगस्त 2016 में आरबीआई को लक्ष्य दिया गया भारत सरकार की तरफ से कि वो मुद्रास्फीति को 4% पर नियंत्रित रखेंगे और औसत अगर बहुत ज्यादा बढ़ता है तो ये अधिकतम बढ़कर कितना होना चाहिए, 6%। और अगर घटती है मान लीजिए, यानी महंगाई नीचे आती है तो न्यूनतम कितना हो सकता है, 2%। तो इसकी लिमिट में महंगाई को रखना होगा। अगर 6% से ज्यादा होती है, 2% से कम होती है, कब, लगातार अगर 3 तिमाही में, यानी तीन तीन महीने की जो हमारी तिमाही है उसमें अगर लगातार 3 तिमाही में ये 6% से ज्यादा या 2% के नीचे जाता है तो इसका जो कारण है वो एक तरह से भारत सरकार को, आरबीआई को बताने की जरूरत है। आरबीआई को महंगाई बढ़ने के जो कारण है वो सरकार को बताने की जरूरत क्यों है, या उपाय क्या किए गए वो बताने की जरूरत, या कब तक वो इसको नियंत्रित कर पाएंगे इसे बताने की जरूरत क्यों है। जरूरत इसलिए कि जो पिछली 3 तिमाही है यानी जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून और जुलाई, अगस्त, सितंबर, तो ये जो 3 तिमाही है उसमें जो महंगाई है वो 6% के ऊपर रही है। जैसे अगर हम जनवरी, फरवरी, मार्च में देखें 6.7, अप्रैल, मई, जून में देखें 6.6, अगर हम जुलाई, अगस्त, सितंबर की बात करें 6.9। तो ये एक तरह से आरबीआई का ड्यूटी बन जाती है कि उन्हें भारत सरकार को बताना पड़ेगा कि ये महंगाई अगर बढ़ रही है तो कारण क्या है, उसके लिए वो क्या उपाय कर रहे हैं और कब तक इसको नियंत्रित कर पाएंगे। जो अगस्त 2016 में उनको लक्ष्य दिया गया था उसके अंतर्गत ये व्यवस्था बनाई गई है। मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने और एक सीमा से ज्यादा या कम होने पर उन्हें भारत सरकार को बताना होगा। ये सारे प्रावधान अगर हम देखें तो आरबीआई का जो एक्ट है 1934 का, उसमें शामिल किया गया था 2016 में संसद के कानून के माध्यम से। तो ये आरबीआई के लिए आवश्यक है, उन्हें सरकार को बताना पड़ेगा कि वो महंगाई जो बढ़ रही है उसके लिए किस तरह से कार्य कर रहे हैं। वर्तमान स्थिति में देखें तो महंगाई की जो बढ़ती स्थिति है उसके बारे में आरबीआई की तरफ से किसी भी तरह का अभी बयान नहीं आया है, ना उन्होंने सरकार को किसी तरह का जवाब दिया है कि इसके कारण क्या है या रोकने के लिए उपाय वो क्या कर रहे हैं और कब तक इसको नियंत्रित किया जा सकता है, क्योंकि आरबीआई का एक्ट आरबीआई को इसको करने के लिए एक तरह से आदेश देता है। तो अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो कहीं ना कहीं जो मुद्रास्फीति है इसको नियंत्रित करने के लिए 2016 में जो सिस्टम लाया गया वो पूर्ण रूप से एक तरह से निष्क्रिय हो जाता है। और अगर ऐसा होगा तो मुद्रास्फीति को लेकर जो भी काम आरबीआई या सरकार कर रही है उसमें बहुत ज्यादा पारदर्शिता नहीं रह जाती है और इसकी बिल्कुल जरूरत है, क्योंकि जब तक आप पारदर्शी होकर निर्णय नहीं लेते हैं और पब्लिक को नहीं बताते हैं तो आरबीआई या भारत सरकार जो भी महंगाई को रोकने के लिए प्रयास कर रही है उसके बारे में किसी भी तरह की जांच या उसके बारे में किसी भी तरह के जो विचार है वो व्यक्त नहीं हो सकते हैं। तो जब हम सही तथ्यों को सामने लाते हैं तो कहीं ना कहीं उसको सही करने और गलत करने के लिए जो विचार है वो पब्लिक डोमेन में आते हैं या पब्लिक के द्वारा बताए जाते हैं और सरकार को क्रिटिसाइज किया जाता है, आरबीआई को क्रिटिसाइज किया जाएगा। तो ऐसी स्थिति में दोनों ही अपने निर्णय को सटीक रूप में ले पाएंगे। तो किसी भी तरह की आलोचना अगर होती है, चाहे आरबीआई की या सरकार की नीति की, तो उसको सही रूप में अगर लिया जाए तो मुद्रास्फीति को भविष्य में नियंत्रित करने में मदद मिलेगी, बजाय इसके कि महंगाई के जो बढ़ते हुए आंकड़े तीन तिमाही में दिख रहे हैं उसके आधार पर आरबीआई की तरफ से कोई रेस्पॉन्स अभी नहीं आया है। तो ये महंगाई को नियंत्रित करने का जब पूरा तंत्र 2016 में आरबीआई के एक्ट में संशोधन करके लाया गया था, उसकी पारदर्शिता को सवालिया निशान के दायरे में लाता है। और सरकार की तरफ से अगर इसको नियंत्रित करने के लिए प्रयास हो रहे हैं या आरबीआई के द्वारा किए जा रहे हैं तो उनको भी पब्लिक को बताना चाहिए। तो ये सिस्टम कहीं ना कहीं मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने की जो प्रक्रिया है उसको एक तरह से कंट्रोल करता है। यहां आप ध्यान रखें कि जब हम आरबीआई की मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लक्ष्य बात करते हैं तो ये सीपीआई पर आधारित है, यानी उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, जिसे हम बोलते हैं कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। तो ये जो सीपीआई जिसका 2012 एक तरह से आधार वर्ष लिया जाता है, जिसमें सीपीआई रूरल यानी सीपीआई ग्रामीण, सीपीआई शहरी यानी सीपीआई अर्बन, और एक सीपीआई जारी किया जाता है रूरल अर्बन मिलाकर, तो ग्रामीण क्षेत्र का, शहरी क्षेत्र का और दोनों मिलाकर। तो ये जो तीन सीपीआई के प्रमुख आंकड़े हैं इनको एक तरह से आधार बनाकर महंगाई को लक्षित किया जाता है। अब सरकार ये कह रही है कि जब हम सीपीआई की बात करते हैं यानी उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, तो इसके आंकड़े हैं वो एक तरह से फील्ड में जाकर कोविड नाइनटीन के कारण कलेक्ट नहीं किए जा सके। तो जो भी महंगाई के आंकड़े दिए जा रहे हैं वो किसी आधार पर तो दिए जा रहे होंगे, तो सरकार को उसी आधार पर इनको कम करने या महंगाई को रोकने के जो प्रयास हैं वो आरबीआई और स्वयं सरकार को करने के लिए प्रयास करने चाहिए। तो डाटा इकट्ठा नहीं हुआ तो कुछ ना कुछ सरकार के द्वारा डाटा इकट्ठा करके जो आंकड़े दिए गए उसी आधार पर उस महंगाई को रोकने के लिए प्रयास भी होने चाहिए, क्योंकि अगर पारदर्शिता नहीं रखी जाएगी तो भविष्य में मुद्रास्फीति को लेकर जो भी आरबीआई सरकार के प्रयास होंगे उनको बहुत गंभीरता से नहीं लिया जाएगा। तो महंगाई के संदर्भ में कहीं ना कहीं सरकार और आरबीआई को और ज्यादा पारदर्शी भविष्य में रहने की आवश्यकता है। इसी आधार पर मेंस का हमारा क्वेश्चन आप देखें, मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने में अपनी विफलता के लिए आरबीआई को जवाबदेह ठहराया जाना चाहिए, इसे कानून का पालन करना चाहिए और केंद्र को इस बात से अवगत कराना चाहिए कि यह विफल क्यों हुआ। कथन का मूल्यांकन करें। तो पहले तो आप इस डिटेल में इस कथन को बता दें कि 2016 में आरबीआई का जो उन्नीस एक्ट है उसमें संशोधन करके ये डाला गया। और आप बताएं कि 6% और 2% की अपर और लोअर लिमिट है और 4% का औसत है, और इसको रोकने के लिए या ये बढ़ा घटा क्यों उसका कारण और कब तक इसको नियंत्रित किया जाएगा, ये सारा फैक्ट एक तरह से आरबीआई को सरकार को बताना पड़ता है। कब? अगर लगातार तीन तिमाही में किसी भी तरह की बढ़ोतरी या मुद्रास्फीति में तेजी से कमी आती है, तो यह आंकड़ा देने के बाद आप इस कथन का मूल्यांकन करेंगे। मूल्यांकन में आपको यही बताना है, यह प्रक्रिया इसलिए बनाई गई जिससे कि मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने का पूरा तंत्र है उसको पारदर्शी बनाया जा सके, सरकार और आरबीआई के जो प्रयास हैं वो सामान्य रूप से हों और सभी को पता चले कि सरकारें और आरबीआई किस तरह से महंगाई को रोकने का प्रयास कर रहे हैं। वर्तमान में अगर इस तरह का प्रयास नहीं हो पा रहा है या नहीं किया जा रहा है तो ये पूरे तंत्र को एक तरह से कमजोर करता है। इस रूप में आप अपने आंसर को लिखने का एक प्रयास करें जो हमने डिस्कस किया है उसको आधार बनाकर। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं, strategic partnership will add smooth work in the event of regional crisis. इस आर्टिकल के माध्यम से बताया गया है कि किस तरह से भारत और ऑस्ट्रेलिया आपस में एक दूसरे के साथ में एक सामरिक भागीदारी में जुड़े हुए हैं। और ध्यान रखें, हम कई बार इसको डिस्कस भी कर चुके हैं कि जो मालाबार एक्सरसाइज है उसमें जापान और अमेरिका के साथ भारत ने अब ऑस्ट्रेलिया को भी जोड़ लिया है, तो सामरिक भागीदारी की जो वृद्धि है वो और ज्यादा हो रही है। तो इसी आधार पर ये एक यहां पर स्टेटमेंट दिया गया है कि जो रीजनल क्राइसिस है यानी जो क्षेत्रीय संकट है उसको दूर करने में कहीं ना कहीं भारत और ऑस्ट्रेलिया की जो सामरिक भागीदारी है यह महत्वपूर्ण रोल एक तरह से अदा कर पाएगी। भारत ऑस्ट्रेलिया के अगर सामरिक भागीदारी होती है तो इसका लाभ यह है कि अगर किसी भी तरह के इस क्षेत्र में कोई क्राइसिस होता है, मान लीजिए चीन की तरफ से कोई प्रयास होता है, तो उसको एड्रेस करने में मदद मिलेगी। किसी तरह की अगर प्राकृतिक या मानवीय कोई मान लीजिए दुर्घटना होती है, जैसे सुनामी या किसी अन्य तरह की प्राकृतिक घटना है, तो उसमें मदद करने में इस तरह का सहयोग अगर ऑस्ट्रेलिया, भारत, जापान और अमेरिका की नौसेना के बीच में होता है तो उसमें मदद मिलती है। ऑस्ट्रेलिया को मालाबार एक्सरसाइज में शामिल करने का एक बड़ा कारण यह भी है कि जून में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन के बीच में जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से एक वर्चुअल मीटिंग हुई थी, उस मीटिंग में डिसाइड कर लिया गया था कि कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप यानी विस्तृत सामरिक भागीदारी है, उस पर दोनों देश एक तरह से सहमत थे। तो इसी आधार पर भारत ने मालाबार एक्सरसाइज में ऑस्ट्रेलिया को भी शामिल किया है। कोविड नाइन्टीन के समय भारत, ऑस्ट्रेलिया या वैश्विक अर्थव्यवस्था को जो नुकसान हुआ है, इस कारण से भारत और ऑस्ट्रेलिया ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, क्वांटम कंप्यूटिंग और फाइव जी में आपस में सहयोग करने पर विचार किया है और भविष्य में ये बड़े क्षेत्र होंगे जहां भारत और ऑस्ट्रेलिया सहयोग करेंगे। इसी के साथ साथ Australia India framework arrangement on cyber and cyber enabled critical technology cooperation, ये भी भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुआ है। यानी किसी भी तरह का साइबर क्राइम है और साइबर अपराध जो है उनको रोकने के लिए प्रयास करना और साइबर आधार पर जो भी नई क्रिटिकल टेक्नोलॉजीज आ रही हैं उसमें एक दूसरे देश का सहयोग करना, इसमें भी दोनों देश आपस में भविष्य में सहयोग करेंगे। एक दूसरा जो प्रमुख क्षेत्र है वो है रेयर अर्थ प्रोडक्ट।
अगर हम यहाँ पर देखें, जैसे हम इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स की बात करते हैं तो हमें लिथियम की बैटरी की एक प्रमुख रूप से आवश्यकता होगी और लिथियम बैटरी या इस तरह के जो रेयर अर्थ प्रोडक्ट है उनके लिए हम प्रमुख रूप से निर्भर हैं चीन पर। चीन के साथ हमारी जो वर्तमान में सामरिक स्थिति चल रही है, भविष्य में ये सप्लाई चीन से घटेगी और ऑस्ट्रेलिया इसके एक नए आपूर्तिकर्ता के रूप में उभर सकता है। तो भारत इसीलिए ऑस्ट्रेलिया के साथ संबंध को मजबूत कर रहा है और कोशिश ये है कि रेयर अर्थ प्रोडक्ट के मामले में भारत ऑस्ट्रेलिया एक दूसरे के साथ में सहयोग करें। रेयर अर्थ प्रोडक्ट जब भी हम बात करते हैं तो ये कुछ इस प्रकार के आपके तत्व हैं जिनका उपयोग रक्षा उपकरण और साथ साथ इलेक्ट्रिकल व्हीकल और जो भी हमारे ऊर्जा उत्सर्जन करने वाले उत्पाद हैं, एनर्जी इमिशन वाले जो प्रोजेक्ट हैं, उन सभी में काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। तो उन सब के लिए हमें कहीं ना कहीं रेयर अर्थ प्रोडक्ट के लिए हमें चीन से निर्भरता को हटाकर ऑस्ट्रेलिया के विकल्प के रूप में अपने आप को आगे बढ़ाना पड़ेगा, जो ज्यादा स्थायी रूप में सक्रिय हो सकता है। भारत ऑस्ट्रेलिया के द्वारा क्वांटम कंप्यूटिंग में आपस में सहयोग करने की बात है और आप देखें इस साल का जो बजट था उसमें भारत सरकार की तरफ से क्वांटम मिशन चलाने की बात की गई थी। तो इसमें आप देखें तो ऑस्ट्रेलिया भारत को एक बड़ा सहयोग वर्तमान में दे रहा है और अलग-अलग जो यूनिवर्सिटी है, रिसर्च के जो संस्थान हैं या जो व्यापारिक केंद्र हैं, उनमें क्वांटम कंप्यूटिंग का उपयोग कैसे हो सकता है, इसमें भारत ऑस्ट्रेलिया सहयोग कर रहे हैं। और ध्यान रखें पिछले 20 वर्ष से लगातार Australia India strategic research fund काम कर रहा है, जो इस तरह के सामरिक जो क्षेत्र हैं जैसे क्वांटम कंप्यूटिंग की बात करें या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इसमें दोनों देश को सहयोग करने के लिए फंड उपलब्ध कराता है। एक दूसरा महत्वपूर्ण क्षेत्र स्पेस साइंस यानी अंतरिक्ष का क्षेत्र हो सकता है, जहां पर भारत और ऑस्ट्रेलिया सहयोग कर सकते हैं। माना जा रहा है कि ऑस्ट्रेलिया के द्वारा एक टेम्परेरी ग्राउंड स्टेशन बनाया जाएगा जो ट्रैकिंग का काम करेगा जब गगनयान मिशन को भारत लॉन्च करेगा। तो गगनयान मिशन में भी एक तरह से ऑस्ट्रेलिया भारत के साथ सहयोग कर रहा है। भारत की तरफ से इसरो और ऑस्ट्रेलिया की अन्य एजेंसियां जो अंतरिक्ष क्षेत्र में काम कर रही हैं वो भारत के साथ सहयोग एक तरह से कर रही हैं अंतरिक्ष के क्षेत्र में। एक दूसरा प्रमुख क्षेत्र है शिक्षा का। ऑस्ट्रेलिया में क्वालिटी एजुकेशन और बहुत एक्सपेंसिव एजुकेशन नहीं है, वो उपलब्ध है। इस कारण से भारतीय विद्यार्थी बड़ी संख्या में ऑस्ट्रेलिया में शिक्षा के लिए जाना चाहते हैं और इसको एक तरह से टैप करने के लिए या अपने लाभ के उपयोग करने के लिए कई ऑस्ट्रेलिया के जो यूनिवर्सिटीज हैं वो भारत में अपने कार्यक्रम चला रही हैं। इंडो पैसिफिक क्षेत्र में अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जापान ये तीन प्रमुख देश हैं जो भारत के साथ में क्वाड में भी शामिल हैं। तो ध्यान रखें क्वाड का जो ग्रुप है उसमें भी ऑस्ट्रेलिया एक प्रमुख भागीदार है। तो भविष्य में सामरिक भागीदारी इस इंडो पैसिफिक क्षेत्र में ऑस्ट्रेलिया के साथ और मजबूत होगी। इसका एक प्रमुख कारण चीन का बढ़ता हुआ एग्रेशन इंडो पैसिफिक में। इसी कड़ी में ऑस्ट्रेलिया के साथ भारत के संबंध अलग-अलग क्षेत्रों में मजबूत हो रहे हैं और सामरिक भागीदारी और ज्यादा मजबूत हो रही है। ये क्वाड में ऑस्ट्रेलिया का शामिल होना और साथ-साथ मालाबार एक्सरसाइज में शामिल होना इसको दर्शाता है। और भविष्य में ऑस्ट्रेलिया भारत के संबंध की मजबूती कहीं ना कहीं चीन को प्रशांत महासागर में अपनी गतिविधियों को और हिंद महासागर में अपनी गतिविधियों को नियंत्रित करने के लिए विवश करने पर मजबूर करेंगी। ये भविष्य में भारत चीन संबंधों के स्थायित्व के लिए भी एक आवश्यक है। तो ऑस्ट्रेलिया के संबंधों को विस्तारित करके हम कहीं ना कहीं चीन को एक संदेश देने का प्रयास भी कर रहे हैं। इसी कड़ी में डिस्कशन के आधार पर एक मुख्य परीक्षा का प्रश्न लिखिएगा। इंडो पैसिफिक की अस्थिरता में भारत और ऑस्ट्रेलिया प्राकृतिक रूप से भागीदार बनते हैं, उपरोक्त कथन की समीक्षा करें। तो आप यहां पर बता सकते हैं इंडो पैसिफिक में जैसे चीन की जो स्थिति है प्रशांत महासागर या हिंद महासागर में, उसको बताकर आप ऑस्ट्रेलिया का सहयोग दे सकते हैं। जापान, अमेरिका यहां पर भारत के सहयोग में क्वाड में है, ऑस्ट्रेलिया भी इसीलिए शामिल है। इसके अलावा आप रेयर अर्थ प्रोडक्ट की बात कर सकते हैं। इसके अलावा बात कर सकते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में, आप क्वांटम कंप्यूटिंग के बारे में बता सकते हैं, आप फाइव जी टेक्नोलॉजी के बारे में कह सकते हैं। तो ये सब सहयोग के अलग अलग क्षेत्र हैं जहां पर भारत ऑस्ट्रेलिया सहयोग कर सकते हैं। तो ये सहयोग के प्रमुख क्षेत्र जरूर हैं, लेकिन प्रमुख रूप से हम ऑस्ट्रेलिया के साथ अगर जुड़ रहे हैं तो कारण यह है कि इंडो पैसिफिक में जो अस्थिरता है उसको एक तरह से दूर करने के लिए। तो सामरिक भागीदारी भविष्य में आर्थिक अन्य प्रकार की भागीदारी को और मजबूत करेगी। इस रूप में आप अपने प्रश्न को लिखने का प्रयास करें, क्योंकि कथन की जब आप समीक्षा करेंगे तो हम ये कह सकते हैं कि अस्थिरता जो इंडो पैसिफिक में है ये भारत ऑस्ट्रेलिया को नजदीक ला रही है, और इसके कारण से अन्य जो आर्थिक आयाम है वो चाहे फाइव जी टेक्नोलॉजी हो या क्वांटम कंप्यूटिंग का पार्ट हो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो, या अगर हम बात करें जो भी रेयर अर्थ प्रोडक्ट है उनकी, तो वो अलग अलग फील्ड एक तरह से बड़े पैमाने पर खुलेंगे। तो उनको आप अलग अलग बता सकते हैं जो हमने डिस्कस किया है। प्रमुख आधार होगा इंडो पैसिफिक में अस्थिरता जो भारत ऑस्ट्रेलिया को नजदीक ला रहे हैं। नेक्स्ट पार्ट पर अगर हम देखें तो ये मध्य प्रदेश में अगर हम देखें तो पूर्व मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ, उनके द्वारा कार्यरत एक मंत्री हैं, उनके खिलाफ एक बयान दिया गया जिसको लेकर एक विवाद हुआ और उनको स्टार कैंपेनर यानी एक स्टार प्रचारक का जो दर्जा है उससे अलग कर दिया गया और ये चुनाव आयोग के द्वारा एक तरह से निर्णय दिया गया। इसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया और सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर इस याचिका को एक तरह से एक्सेप्ट किया और जो चुनाव आयोग का निर्णय था उसको खारिज कर दिया, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि कौन व्यक्ति स्टार प्रचारक होगा इसका निर्णय है वो संबंधित पार्टी करेगी, न कि चुनाव आयोग को करने का अधिकार होता है। तो ये एक बड़ा निर्णय यहां पर आया है। स्टार प्रचारक के बारे में कुछ तथ्यों को देखते हैं। जब हम स्टार प्रचारक की बात करते हैं तो स्टार प्रचारक के लिए जो व्यय होता है वो उम्मीदवार के चुनाव व्यय में नहीं जोड़ा जाता है। और ध्यान रखें चुनाव का जो व्यय है उसको लिमिटेड करना सभी पार्टी चाहती है, तो इसीलिए स्टार प्रचारक एक तरह से रखे जाते हैं। तो स्टार प्रचारक अगर सामान्य प्रचार करेगा तब उस व्यय को उस उम्मीदवार के खर्चे में नहीं जोड़ा जाता है। यानी अगर मान लीजिए किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में कोई स्टार प्रचारक प्रचार करने जाता है तो वहां पर उस कैंडिडेट का नाम ना लेना, कैंडिडेट के साथ उसकी फोटो ना होना, ये सब सामान्य प्रचार माना जाता है। तो स्टार प्रचारक पर जो खर्च किया जाता है वो व्यय में शामिल नहीं होगा। और ध्यान रखें जो राजनीतिक दल मान्यता प्राप्त है, जैसे अगर हम बात करें जो राष्ट्रीय पार्टियां, क्षेत्रीय दल हैं, उनको 40 अधिकतम एक तरह से स्टार प्रचारक रखने की छूट है। जो भी आपकी गैर मान्यता प्राप्त पार्टियां लेकिन वो पंजीकृत हों, उनको एक तरह से 20 स्टार प्रचारक रखने की एक लिमिट होती है, यहां तक रख सकते हैं। और जिस दिन चुनाव की अधिसूचना जारी होती है उसके एक सप्ताह के अंदर अंदर स्टार प्रचारकों की जो सूची है वो मुख्य चुनाव अधिकारी और चुनाव आयोग को पहुंचानी होती है संबंधित पार्टी के लिए। यदि एक उम्मीदवार या उम्मीदवार का चुनाव एजेंट किसी स्टार प्रचारक के साथ किसी रैली में मंच साझा करता है तो उस रैली का पूरा खर्च स्टार प्रचारक की यात्रा व्यय के अलावा उम्मीदवार के खर्चे में जोड़ा जाता है। तो आप ध्यान रखें, मंच साझा करना स्टार प्रचारक के साथ में ये व्यय को एक तरह से जोड़ देगा स्टार प्रचारक पर। अगर मंच साझा नहीं होगा तो वो खर्चे में नहीं जुड़ेगा। भले उम्मीदवार स्टार प्रचारक की रैली में मौजूद नहीं है, लेकिन अगर उसकी तस्वीर या प्रदर्शन पर उनके नाम के साथ के पोस्टर हैं तो पूरा खर्चा जो स्टार प्रचारक का है वो उम्मीदवार के खर्चे में जाएगा। यानी अगर उम्मीदवार नहीं भी आया है और उसकी फोटो स्टार प्रचारक के साथ में यूज की गई है, तब भी स्टार प्रचारक पर जो खर्च है वो उम्मीदवार के खर्चे में शामिल किया जाता है। तब भी लागू होगा जब स्टार प्रचारक घटना के दौरान उम्मीदवार के नाम का उल्लेख करता है, यानी प्रचार करते हुए किसी संबंधित उम्मीदवार के लिए वोट करने की अगर बात करता है तो वो स्टार प्रचारक पर जो उस समय जो खर्च किया गया वो संबंधित उम्मीदवार के व्यय में मान लिया जाएगा। इसी के साथ साथ अगर एक से अधिक उम्मीदवार मंच साझा करते हैं स्टार प्रचारक के साथ और उनकी तस्वीरों के साथ पोस्टर होते हैं तो रैली और बैठक पर जो खर्च होगा वो सभी उम्मीदवारों पर क्या होगा, बराबर बढ़ जाएगा। तो ध्यान रखें, अगर वो नाम नहीं लेते हैं, फोटो में पोस्टर में नहीं आते हैं और मंच साझा नहीं करते हैं तो स्टार प्रचारक का जो खर्चा है वो उम्मीदवार के व्यय में शामिल नहीं होता है। स्टार प्रचारक को रखने का एक यही बड़ा लाभ होता है। इसी के संबंध में एक प्री का क्वेश्चन देखें, स्टार प्रचारक के लिए निम्न कथनों पर विचार करें। मान्यता प्राप्त पार्टी के लिए अधिकतम 40 स्टार प्रचारक तथा गैर मान्यता प्राप्त पार्टी के लिए संख्या 20 है, सही। स्टार प्रचारक सामान्य प्रचार करेगा तब उसका व्यय चुनाव व्यय में नहीं शामिल, परंतु प्रत्याशी का करने पर शामिल। तो ये दूसरा स्टेटमेंट सही है। तीसरा, स्टार प्रचारक का दर्जा पार्टी स्वयं प्रदान करेगी और यही अभी सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आया है, इसको चुनाव आयोग निर्धारित नहीं करेगा, इसको पार्टी निर्धारित करती है। तीनों स्टेटमेंट सही है, तो आंसर है आपका डी, 1 2 3 सभी। नेक्स्ट हम देखें तो यहां पर ओडिशा में सैटेलाइट के माध्यम से जो दूर संवेदन किया जाता है, इसको हम बोलते हैं रिमोट सेंसिंग, उसके द्वारा एक तरह से कोशिश ये की जा रही है कि जो भी कल्टीवेशन, जो खेती की गई है, उसके आंकड़े इकट्ठे किए जाएं। देखिए, दूर संवेदन होता ही है कि सैटेलाइट के माध्यम से जो भी इंफ्रारेड यानी आपका अवरत किरणें हैं उनको एक तरह से पृथ्वी पर भेजा जाता है और टकराकर जो किरणें वापस जाती हैं उनका अध्ययन करके पता लगाया जाता है कि जो भी फसल बुआई हुई है या जमीन खाली पड़ी है, कहां पर जंगल का क्षेत्र है या कहां पर मछलियों का झुंड है समुद्र में, ये सारे आंकड़े दूर संवेदन रिमोट सेंसिंग से लिए जाते हैं। तो इसी का उपयोग उड़ीसा में भी एक तरह से जो भी खेती की गई है उनमें आंकड़े पता करने के लिए खासतौर पे बात की जा रही है किसके लिए, यहां पर जो गांजे की एक तरह से अवैध खेती की जा रही है उड़ीसा में, उसका पता लगाने के लिए इसका उपयोग किया जाएगा रिमोट सेंसिंग दूर संवेदन का। एक प्री का क्वेश्चन हम देखते हैं, रिमोट सेंसिंग वस्तु या क्षेत्रों के बारे में दूर से आमतौर पर विमान या उपग्रहों के बारे में जानकारी प्राप्त करने का विज्ञान है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है।
इसके अनुप्रयोगों में शामिल है फसल की उपज का अनुमान, क्लोरोफिल के स्तर का अवलोकन, फाइटोप्लैंक्टन खिलने की निगरानी। फाइटोप्लैंक्टन बेसिकली मछलियों के द्वारा प्रमुख रूप से भोजन के रूप में उपयोग किए जाते हैं, तो जहां फाइटोप्लैंक्टन होंगे वहां मछलियों के झुंड अधिक होते हैं। कार्टोग्राफिक मानचित्र बनाना है तो उसमें भी इसका उपयोग किया जा सकता है। सारे आपके पार्ट सही हैं, तो दोनों फर्स्ट सेकंड स्टेटमेंट है, तो यहां पर दोनों स्टेटमेंट, तो आंसर है आपका सी, दोनों एक और दो। ठीक है, रेड सैंडर्स की अगर हम बात करें तो आंध्र प्रदेश के प्रमुख भागों में खासतौर से शेषाचलम जो पहाड़ियों का इलाका है, जो एक बायोस्फीयर रिजर्व का हिस्सा भी है, वहां पर प्रमुख रूप से रेड सैंडर्स या लाल चंदन की लकड़ी पाई जाती है और इसका अवैध रूप से बड़े पैमाने पर एक तरह से आप कह सकते हैं तस्करी की जाती है। रेड सैंडर्स का आप ध्यान रखें, बड़े पैमाने पर चिकित्सा में उपयोग किया जाता है और चीन और दक्षिण पूर्व एशिया के अन्य देशों में इसे भारत से तस्करी करके ले जाया जाता है। तो तस्करी में बड़े पैमाने पर इसका एक तरह से काम किया जाता है दक्षिण भारत में, अगर हम प्रमुख रूप से आंध्र प्रदेश में देखें तो। इसी रेड सैंडर्स जो लकड़ी की प्रजाति है उसके संबंध में आप क्वेश्चन देखिए, रेड सैंडर्स या लाल चंदन किस क्षेत्र में बहुतायत से पाया जाता है? तो आप ध्यान रखें, जब आप बात करते हैं आंध्र प्रदेश तो इसका मतलब ये क्या है, ये पूर्वी घाट का इलाका है। तो ये पूर्वी घाट यानी ईस्टर्न जो घाट का इलाका यानी हमारा जो बंगाल की खाड़ी से लगता हुआ तट का भाग है, वहां पर जो पहाड़ियों का हिस्सा उसमें पाए जाते हैं। तो पूर्वी घाट का पार्ट है, तो आंसर है आपका B. State suggestion sought to amend IPC, यानी जो हमारी भारतीय दंड संहिता इंडियन पेनल कोड, उसमें सुधार करने के लिए राज्यों से एक तरह से सुझाव मांगे गए हैं। कोशिश ये की जाएगी कि जो भी आईपीसी में सुधार हैं वो वर्तमान में आवश्यकताओं के अनुसार एक तरह से किए जा सके। भारतीय दंड संहिता इंडियन पेनल कोड के संबंध में एक प्री का क्वेश्चन देखिए। भारतीय दंड संहिता को 1833 के चार्टर अधिनियम के तहत 1834 में स्थापित भारत के पहले कानून आयोग यानी लॉ कमीशन की सिफारिशों पर तैयार किया गया था। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। दूसरा, यह लॉर्ड थॉमस मैकाले की अध्यक्षता में था, यानी जो ये आयोग बनाया गया था इसके अध्यक्ष थे मैकाले। तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, दोनों सही है। आपसे पूछा गया गलत, तो आपको सही नहीं बताना गलत, तो यहां पर क्या है डी, ना तो एक गलत है ना दो, यानी दोनों ही सही है, तो आंसर है आपका डी। एक और देखें, यौन अपराधियों पर राष्ट्रीय डाटाबेस जो एनडीएसए होता है यानी national data for sexual offenders, तो जो भी यौन अपराधियों का राष्ट्रीय डाटाबेस है इसे नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो यानी एनसीआरबी के द्वारा एक तरह से इकट्ठा किया जाता है। नेक्स्ट हम देखें तो ये यहाँ पर एक न्यूज दी जा रही है कि जो भी हमारे अंतरिक्ष में अलग-अलग सैटेलाइट या अलग-अलग खराब हुए जो भी उपकरण एक तरह से गति कर रहे हैं, उनसे जो भी अंतरिक्ष के अन्य सक्रिय उपकरण हैं उनको बचाने के लिए, जैसे कोई सैटेलाइट मान लीजिए एक्टिव है, ये सक्रिय रूप में है, कोई मान लीजिए दूसरा सैटेलाइट हम ए मान लेते हैं कि वो इस समय इनएक्टिव है, तो अगर ये एक ही कक्षा में घूम रहे हैं तो अगर ये टकराएंगे तो ये सैटेलाइट को नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो माना यह जा रहा है कि वर्तमान में अगर हम एक सेंटीमीटर से ज्यादा साइज की बात करें तो अंतरिक्ष में लगभग 6.7 लाख के आसपास अलग-अलग उपकरण पकड़े हुए हैं, अगर हम एक सेंटीमीटर से ज्यादा की बात करें।
अगर हम यहां पर आंकड़ा देखें कि हम 10 सेंटीमीटर से ज्यादा साइज की बात करें तो 10 सेंटीमीटर से बड़े अगर ले लें तो लगभग उनतीस हजार इस तरह के जो भी डेब्रिस या इसे कचरा आप कह सकते हैं अंतरिक्ष, ये हमारे अंतरिक्ष में गति कर रहा है। और ये जो भी सैटेलाइट या उपग्रह कार्य कर रहे हैं सक्रिय रूप में, उनके लिए बड़ा खतरा माना जाते हैं। और ध्यान रखें आप कि जब से स्पेस एक्स और अमेजन नाम की कंपनियों के द्वारा घोषणा की गई है कि वो निचली कक्षाओं में सैटेलाइट स्थापित करके अंतरिक्ष में जो सैटेलाइट है उनके माध्यम से इंटरनेट की सुविधाओं को उपलब्ध कराएंगे, तो माना जा रहा है कि जो स्पेस में जो कचरा या जंक है वो बढ़ता जाएगा। तो उसकी निगरानी करने के लिए कनाडा की एक कंपनी है वो अस्तित्व में आई है और इस कंपनी का नाम आप ध्यान रखें, पहली कंपनी है नॉर्थ स्टार, जिसके द्वारा इस तरह के अंतरिक्ष कचरे की निगरानी की जाएगी। 1978 में अगर हम देखें तो नासा के वैज्ञानिक है डोनाल्ड केसलर, उनके द्वारा एक यहां पर एक स्टेटमेंट दिया गया कि अंतरिक्ष में अगर कोई मान लीजिए कचरा पड़ा हुआ है और ये किसी एक सैटेलाइट से टकराता है तो ये दूसरा जो टकराएगा वो और कचरा बना देगा और ये टकराएगा तो और कचरा बना देगा। तो उनका यह कहना था कि सैटेलाइट जब इस तरह से किसी भी कचरे से टकराते हैं तो वो और ज्यादा एक तरह से डेब्रिस या कचरे को बढ़ाते हैं। इससे कचरों की एक बढ़ने की एक प्रक्रिया एक सतत रूप में शुरू हो जाती है, एक कैस्केडिंग इफेक्ट या श्रृंखला अभिक्रिया जैसी हो जाती है। तो इसी को कैसलर के नाम पर एक कैसलर सिंड्रोम कहा जाता है कि अंतरिक्ष में किस तरह से कचरा बढ़ सकता है। तो इसी कैसलर सिंड्रोम जो अंतरिक्ष में होने वाले अंतरिक्षीय कचरे से संबंधित है, उसके संबंध में प्री का एक क्वेश्चन आप देखें, कैसलर सिंड्रोम किससे संबंधित है? तो आंसर है आपका बी, अंतरिक्ष मलबे की संभावना टकराव की एक श्रृंखला उत्पन्न करती है जो सभी अंतरिक्ष आधारित संपत्तियों को समाप्त कर सकती है। तो ये कैसलर सिंड्रोम एक तरह से कहलाता है। तो आंसर है आपका बी। नेक्स्ट न्यूज को हम देखते हैं तो अलकायदा के द्वारा एक धमकी दी गई है फ्रांस के राष्ट्रपति एमेनुएल मैक्रोन को। और आप ध्यान रखें कि फ्रांस में कुछ लगातार अगर हम एक महीने में देखें तो वहां पर आतंकवादियों के द्वारा कुछ लोगों की एक तरह से गला काटकर हत्या करना या चर्च पर जो हमला हुआ, उसके बाद से कहीं ना कहीं इस्लामी आतंकवाद है उसके खिलाफ जो एक बयान दिया गया मैक्रोन के द्वारा, वो एक तरह से विवादित हो चुका है। इस धमकी को ए क्यू I am नामक आतंकवादी संगठन के द्वारा दिया गया है। देखिए मैग्रेब का मतलब आप ध्यान रखें, इसको नॉर्थ वेस्ट या उत्तरी पश्चिम अफ्रीका का हिस्सा भी कहा जाता है। यानी अगर आप अफ्रीका का मैप देखें तो ये अफ्रीका का इलाका एक तरह से मैग्रेब कहलाता है। तो यहां पर जो आतंकवादी संगठन है, नाम क्या है ध्यान रखें आप, Al Qaeda in the Islamic Maghreb, और इसका जो मुख्यालय है वो कहां पर, अल्जीरिया में है। तो ए क्यू I am Algeria से एक तरह से कार्य करता है और ये उत्तरी पश्चिम अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है अल्जीरिया। तो यहां पर हम इसी आतंकवादी संगठन के संबंध में प्री का क्वेश्चन दे रहे हैं। Al Qaeda in the Islamic Maghreb A Q I M एक आतंकवादी संगठन है जिसे मुख्य रूप से किस देश से संचालित किया जाता है? तो हमने अभी देखा कहां पर, अल्जीरिया। तो अल्जीरिया मुख्यालय से यह संगठन कार्य करता है। ये हमारे 3 नवंबर 2020 के समाचार विश्लेषण थे। आने वाले दिनों में अन्य दिनों के समाचार विश्लेषण हम आपको इसी तरह से प्रस्तुत करते रहेंगे। प्री और मेंस के जो क्वेश्चन आपको दिए गए उनकी आप प्रैक्टिस करें।
BYJU'S government exam prep channel आप अगर पसंद कर रहे हैं तो आप अधिक से अधिक संख्या में इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.